Very very good morning students of class 9th. Class 9th today I am going to give you video uh, from Sahitya Sagar chapter number 6 जो अभी हमने आपको लास्ट वीक एक्सप्लेन किया था सूर के पद। आज बच्चों हम उस सूर के पद के प्रश्न उत्तर आपको इस वीडियो में देंगे। तो आप हम उम्मीद करेंगे कि आप इस वीडियोस की सहायता से अपने प्रश्न उत्तर वर्कबुक में कंप्लीट कर सकेंगे। तो चलिए ये आपका हम पाठ खोलते हैं। ये आपके सूर के पद हैं। ऑलरेडी हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं, पढ़ा चुके हैं, इसलिए हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। तो ये फ़र्स्ट क्वेश्चन का फ़र्स्ट पार्ट है बच्चों। यशोदा बालकृष्ण को सुलाने के लिए क्या क्या करती हैं? तो देखिए ये है माँ यशोदा बालकृष्ण को पालने में झुलाकर सुलाने का प्रयत्न कर रही हैं। वे कृष्ण को हिलाती हैं, दुलार करती हैं, पुचकारती हैं और मधुर स्वर में लोरी गाकर सुनाती हैं। तो ये उनका प्रयत्न है उसने उन्हें सुलाने का। अब सेकंड क्वेश्चन है, बालकृष्ण पालने में झूलते समय क्या क्या चेष्टाएँ करते हैं? बालकृष्ण पाल में झूलते समय कभी तो अपनी पलकें बंद कर लेते हैं और कभी अपने होठ फड़काने लगते हैं। जैसे ही माँ यशोदा गाना बंद कर देती हैं, वैसे ही कृष्ण अकुलाने लगते हैं। ये आपका सेकंड आंसर हो गया। थर्ड है, जो सुख सूर अमन दुर्लभ सो नंद भामन पावे, कवि ने ऐसा क्यों कहा है? जो सुख सूर अमन दुर्लभ सो नंद भामन पावे, कवि ने ऐसा इसलिए कहा है क्योंकि यह सुख तो देवताओं और मुनियों को भी के लिए भी नेक्स्ट पेज पर आते हैं, दुर्लभ है। लेकिन ईश्वर ने यह सुख नंद की पत्नी यशोदा को दिया है, अर्थात कृष्ण की बाल लीलाओं को देखने और उनका अवलोकन करने का सुख यशोदा को ही भाग्य में है। अब आपका क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का फोर्थ पार्ट आया, यशोदा द्वारा कृष्ण को पालने में झुलाने का दृश्य अपने शब्दों में लिखिए। यशोदा कृष्ण को पालने में झुला रही हैं, वे कृष्ण को हिलाती हैं, दुलार करती हैं, पुचकारती हैं और मधुर स्वर में कुछ गा रही हैं। यशोदा कहती हैं, हे निद्रा, तुझे कृष्ण बुला रहे हैं, जल्दी आकर उन्हें क्यों नहीं सुलाती है। अब आपका सेकंड स्टैंजा आता है, सेकंड क्वेश्चन का, खीजत जात माखन खात, इसका प्रश्न है। देखिए, माखन खाते समय कृष्ण की चेष्टाओं का वर्णन करना है। माखन खाते समय कृष्ण मचल रहे हैं, चिड़चिड़ा रहे हैं और माखन खा रहे हैं। उन्हें नींद आ रही है। नींद से उनकी आँखें लाल और भौहें टेढ़ी हो रही हैं और वे बार बार जम्हाई ले रहे हैं। नींद की जो सिम्टम्स होते हैं वो सब उनके दिखाई दे रहे हैं, आ रहे हैं उनके फेस पर। बाल कृष्ण का सौंदर्य का वर्णन करना है तो बच्चों ये बाल कृष्ण के सौंदर्य का वर्णन है। उस समय वो क्या क्या लीलाएँ कर रहे हैं वो सब इसमें दी हुई हैं। अब यहाँ पे सूर्य वात्सल रस के सम्राट थे। ये सूरदास जी ने अपनी रचनाओं में कृष्ण की विविध लीलाओं का वर्णन किया है। उपर्युक्त पद के आधार पर यशोदा और कृष्ण की वात्सलता के वर्णन को देखकर हम स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि वो वात्सल रस के सम्राट से, वात्सल रस माने होता है जो पुत्र के प्रति प्रेम होता है। वो इन्होंने माता यशोदा का, बाबा नंद का कृष्ण के प्रति सभी अपनी रचनाओं में दिखाया है किस तरह से माता यशोदा धन्य हो जाती है उनके उनके प्रेम में और उनकी एक एक लीला को देखकर वो सारा इसमें आपको दिया हुआ है। अब आपका आता है आंसर नंबर फोर्थ पार्ट। इसमें शब्दार्थ हैं जो आपके ये रहे, खींचना माने झुझलाना, अरुणलोचन लाल आंखें और जम्हाई लेना, जो जमात होते हैं जम्हाई लेना, अलक माने बाल, निमिख माने एक बार पलक झपकने में लगने वाला समय अर्थात एक क्षण, तूतरे माने तोतला। ये आपका अब आ गया यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन का स्टेंजा आ गया जिसके प्रश्न इधर हैं। आप आ जाइए इस पेज पर, तो देखिए ये हैं आपके प्रश्न। क्या हैं प्रश्न? बालकृष्ण क्या लेने की जिद कर रहे हैं? माता यशोदा उनकी जिद पूरी करने में क्यों असमर्थ हैं? बालकृष्ण चंद्रमा खिलौना लेने की जिद कर रहे हैं। माता यशोदा असमर्थ होंगी, ज़ाहिर सी बात है, चंद्रमा को कैसे उतार के दिया जाए, है ना? धरती पर लाना असंभव है। तो वो कुछ कुछ कहकर उन्हें बहलाने का प्रयत्न करती हैं। वो आंसर ये आपका है। फिर सेकंड पार्ट में है, जिद पूरी करवाने के लिए वो अपनी माँ को क्या क्या कह रहे हैं। कभी कह रहे हैं कि मैं ज़मीन पर लेट जाऊंगा, कभी कह रहे हैं हम दूध नहीं पियेंगे, कभी कह रहे हैं हम चुटिया नहीं बंधवाएंगे, कभी कह रहे हैं वो जो आप कंठी पहनाती हो वो सब भी नहीं पहनूंगा मैं। और लास्ट में वो अपनी माँ को क्या कहते हैं कि मैं तुम्हारा बेटा नहीं बनूंगा, बाबा नंद का बेटा बन जाऊंगा। वो सब इसमें आंसर आंसर में प्रेजेंट किया है बच्चों। फिर आपका थर्ड पार्ट आता है। थर्ड पार्ट में है माता यशोदा उन्हें बहकाने के लिए क्या करती हैं। तो कृष्ण की धमकियों को सुनकर माता यशोदा कृष्ण को आ, कान में कुछ कहती हैं। बच्चे अपनी इम्पोर्टेंस जानकर खुश हो जाते हैं, तो इसलिए माता यशोदा ने ये ट्रिक अपनाई, उन्हें पास में बुलाया कि पास आओ और हम तुम्हें कुछ बताते हैं, ऐसे बताने हो। तो इसमें देखिए लिखा है कि बलराम उनकी बात को सुन ना ले, इसलिए पास आओ कान में बताएंगे। उनसे कान में कहती हैं कि तुझे तो मैं चंद्रमा से भी सुंदर दुल्हनिया से तेरा ब्याह कराऊंगी, हैं।
और कृष्ण की क्या प्रतिक्रिया हुई तब? कृष्ण की यह प्रतिक्रिया हुई कि वो सुनकर श्री कृष्ण अपनी विवाह करने के लिए तुरंत तैयार हो जाते हैं और कहते हैं कि हम तो अभी ब्याहने जाएँगे। सूरदास जी उनके सभी मित्रों को बराती होने और मंगल गीत गाने की कामना करते हैं। तो ये आपका आंसर नंबर थर्ड पार्ट का थर्ड का थर्ड पार्ट हो गया। अब फोर्थ पार्ट पे आते हैं बच्चों। फोर्थ पार्ट है सूरदास जी बाल लीला वर्णन की विशेषताएँ बताइए। तो ये आपका आंसर है। सूरदास जी ने बालकृष्ण की लीलाओं का अद्भुत अनोखा वर्णन किया है, मार्मिक चित्रण किया है। सूरदास जी के पदों में माँ यशोदा था उनके पुत्र कृष्ण का वात्सल्य वर्णन बिल्कुल सचित्र दिखाई पड़ता है। सूरदास जी जन्मांध थे, लेकिन उनकी बाल लीलाओं का सचित्र वर्णन देखकर ऐसा विश्वास करना उपयुक्त प्रतीत नहीं होता। हम उनकी जो रचनाएँ पढ़ते हैं उसे देखकर हम कह ही नहीं सकते कि वो जन्मांध थे, उन्होंने कभी कृष्ण की लीलाएँ देखी नहीं। तो बच्चों, ये आपका हो गया पार्ट नंबर सिक्स के प्रश्न उत्तर। सब बच्चे इस वीडियो में देखकर प्रश्न उत्तर अपने वर्कबुक में कंप्लीट कर लेंगे। और आपका second UT seven of December से स्टार्ट है और आप अपने यूटी की बढ़िया से तैयारी कर लीजिए। All the best, take care.